नमस्कार। लाइफ में कभी कोई काम करो ना तो संदेह की स्थिति में वो काम मत करना। कोई भी काम कर रहे हो तो मन में फुल कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि ये मैं कर लूंगा, इस काम में मुझे करने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन अगर जरा सा भी, थोड़ा सा भी संशय, डाउट आपके मन में पैदा हुआ उस काम के प्रति, आप रात दिन मेहनत कर लो लेकिन आपका काम सक्सेस नहीं होगा, आपका टारगेट अचीव नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आपके मन में तो डाउट है, आपके मन में तो संदेह है। इसलिए कभी संदेह मत करना, कभी डाउट मत करना काम पर। अभी रामचरित्र मानस का एक मैं छोटा सा प्रसंग आपको बताऊंगा कि कैसे डाउट से वो काम नहीं होते, कैसे अगर व्यक्ति संदेह करता है तो वो काम करने जा रहा होता है फिर भी पूरा नहीं होता है। रामचरित्र मानस में एक प्रसंग आता है जब पूरी वानर सेना माता सीता जी की खोज में जाती है और जब देखते हैं कि सामने समुद्र है, वहां पर जामवंत जी, हनुमान जी, नल, नील, अंगद सभी बड़े वानर योद्धा वहां उपस्थित होते हैं और उस बड़े भारी महासागर को देखते रहते हैं। अब सबके मन में यही सवाल आता है, यही क्वेश्चन आता है कि इस समुद्र को पार कैसे करें, किसमें इतनी शक्ति है जो यह समुद्र पार करेगा। जामवंत जी कहते हैं कि यह समुद्र 400 कोस लंबा है। जामवंत जी कहते हैं कि मुझ में भी उड़ने की शक्ति थी लेकिन मैं वृद्ध हो चुका हूं, मैं 350 कोस ही जा सकता हूं। देखिए आप, जामवंत जी के मन में संदेह था, डाउट था, इसलिए उन्होंने मना कर दिया कि मैं काम नहीं कर सकता। फिर अंगद कहते हैं कि मैं भी जा तो सकता हूं, ये 400 कोस उड़कर जा सकता हूं, लेकिन वापस आने में मुझे संदेह है, वापस मैं आ सकता हूं या नहीं आ सकता हूं, ये मुझे संदेह है। तो काम सक्सेस नहीं हुआ क्योंकि मन में संदेह था, मन में डाउट था। और नल नील में भी उड़ने की शक्ति थी, वो भी, उन्होंने भी कहा कि हम भी 100-100 कोस तक जा सकते, इससे ज्यादा दूर नहीं जा सकते। अब देखिए सबके मन में संशय का प्रश्न उठता है, सबके मन में डाउट होता है, अब क्या करें। तो जामवंत जी की नजर हनुमान जी पर पड़ती है। जामवंत जी को कॉन्फिडेंस होता है, फुल कॉन्फिडेंस होता है हनुमान जी के ऊपर कि हनुमान जी जाकर भी आएंगे और अपना काम भी कर कर आएंगे। लेकिन आप एक बात और नोट करना, हनुमान जी के मन में डाउट नहीं होता है। हनुमान जी के क्या होता है, उत्साह नहीं होता है।
तो जामवंत जी हनुमान जी में उत्साह भरते हैं और कहते हैं कि हनुमान, इस संसार में ऐसा कौन सा कार्य है जो आप नहीं कर सकते। यह होता ही कहते ही हनुमान जी के मन में एक शक्ति आ जाती है, हनुमान जी उत्साह से भर जाते हैं और तुरंत जय श्री राम का नारा लगाते हुए हनुमान जी वो समुद्र पार कर लेते हैं। तो आपने देखा कि नल, नील, अंगद और जामवंत जी के मन में संदेह था उस कार्य को करने के प्रति, इसलिए उन्होंने वो कार्य नहीं कर पाए। इसलिए जब भी कोई आप ही टारगेट लो या जब भी कोई कार्य लो, छोटा हो या बड़ा हो, डेली रूटीन का वर्क हो, कुछ भी हो, अगर उस काम में आपका कॉन्फिडेंस नहीं है तो उस काम को मत करिए, वो काम सक्सेस नहीं हुआ, नहीं होगा। काम करना है तो फुल कॉन्फिडेंस के साथ करना और विदाउट डाउट, विदाउट संदेह के साथ करना, तभी वो कार्य आपका सक्सेसफुल होगा और सुंदर तरीके से होगा।